Hello friends, good morning and welcome to YouTube channel Education Niketan. आज आपके साथ छियासठवीं बीपीएससी की एक आरटीआई की कॉपी साझा कर रहा हूँ, जीएस पेपर वन की। ये कॉपी मैं इसलिए आपके साथ साझा कर रहा हूँ कि इस अभ्यर्थी को जीएस पेपर वन के डीआई सेक्शन में 72 में 72 अंक प्राप्त हुए हैं, यानी कि 100 परसेंट अंक इन्हें डीआई वाले प्रश्न में प्राप्त हुए हैं। देख सकते हैं कि इन्होंने प्रश्न संख्या तेरह और पंद्रह को अटेम्प्ट किया है। तेरह में भी इन्हें छत्तीस नंबर मिले हैं आउट ऑफ थर्टी सिक्स और फिफ्टीन में भी थर्टी सिक्स अंक मिले हैं। पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ छियासठवीं बीपीएससी का क्वेश्चन नंबर तेरह और पंद्रह। इसके बाद इनके आंसर को देखेंगे, इससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपको कितने विस्तार से बनाना है, क्योंकि कुछ बच्चे विस्तार को लेकर बाकी काफ़ी चिंतित रहते हैं कि अगर उन्होंने शॉर्टकट में बना दिया तो उन्हें अंक कम मिल सकते हैं। इस तरह के जो आपके मन में भ्रांतियाँ हैं शायद इस कॉपी को देखने के बाद कुछ हद तक दूर हो सके। जो थर्टीन नंबर क्वेश्चन है बेसिकली लाइन ग्राफ से है कि the following line graph gives the percent profit earn by two companies X and Y during the period 1996 to 2001। Study the line graph and answer the questions that are based on it. इसके बाद एक फार्मूला भी आपको दिया हुआ है परसेंटेज प्रॉफिट और लॉस का, और ये आपका लाइन ग्राफ है। इस पे बेस्ड पांच प्रश्न पूछे गए। If the expenditure of company Y in 1997 was 220 crore rupees, what was its income in 1997? ये चार अंक का प्रश्न है और बाकी जो प्रश्न है वो आठ आठ अंक के हैं। तो आप अपनी सुविधा के लिए जीएस पेपर वन छियासठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा का डाउनलोड कर लें और अपने पास रख लें, ताकि आपको जब आप सॉल्यूशन को देखें डीआई की आरटीआई कॉपी में तो आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आए। जिन अभ्यर्थियों को आरटीआई की कॉपी की पीडीएफ चाहिए डीआई सेक्शन की, वो हमारे Education Niketan का जो टेलीग्राम चैनल है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी गई है, वहाँ से ऐड हो जाएं। ये पीडीएफ उस ग्रुप में साझा कर दिया जाएगा। Section three thirteen A, given expenditure of Y in 1997 220 crore rupees. From the graph, profit percentage of Y 35%, income is equal to formula आपको दिया हुआ था, आप पुट करेंगे आपका आंसर आ जाएगा 297 करोड़। देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इनकी कॉपी में आप देखेंगे कि जहाँ भी फाइनल आंसर आता है बगल में आपको आंसर जरूर लिखना है, यूनिट का यूज करना है।
फिर बी है, देखो चार अंक का था, इन्हें चार अंक पूरे मिले हैं। Given income of X and Y equal in 1997। अब देखो देयरफॉर इन्हें इसे सॉल्व किया, देखो रेशियो में आया, इसे इन्होंने सिंपलेस्ट फॉर्म में रेशियो में लिखा है। हमेशा आपको इस तरीके के नहीं छोड़ना है, अगर आप यहाँ छोड़ते हैं तो आपके कुछ ना कुछ अंक कटने की पूरी संभावना रहती है, तो आपको इस फॉर्म में सिंपलेस्ट फॉर्म में करके ही छोड़ना है और ब्रैकेट में आंसर लिखना है। इन्हें देखो एट में एट अंक प्राप्त हुए हैं। फिर सी है given income of X and Y ratio three ratio four. फिर यहाँ पे भी देखो इस तरीके से आपको answer, hence expenditure of X बटा में expenditure of Y in two thousand is fifteen ratio twenty two. D given total income of two companies in 1996 342 crore rupees, हमेशा यूनिट दोनों यूज कीजिएगा। Now let's assume expenditure of X और expenditure of Y equal to total expenditure given. अब इसी इक्वेशन पे पुट करके इन्होंने सॉल्व किया है। देखो अगर थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाए कहीं तो आपको पैनिक नहीं होना है। देखो इन्होंने कटिंग भी की है इस एरिया में, क्लियर कट काट दिया इन्होंने। इसके बाद देखो यहाँ से इन्होंने फ्रेश बनाया है। Now profit of X in 1996, profit of Y in 1996, total profit इन्होंने निकाल दिया है 102 करोड़ रुपीज। आंसर नंबर देखो एक भी इन्हें कट नहीं किया गया है, आठ में आठ अंक मिले हैं। तो आपने देखा कि इनके इन्होंने पाँच के पांचों प्रश्न तेरह के बनाए हैं, जिसमें इन्हें फुल के फुल अंक मिले हैं, छत्तीस अंक मिले हैं। तो ये भी आपने देखा कि इन्होंने बहुत ज़्यादा लिखा नहीं है, मतलब आप कंक्रीट रूप में भी बनाकर पूरे के पूरे अंक प्राप्त कर सकते हैं। इस कॉपी को आप अच्छे से देख लें कि आपको कौन सा प्रोसीजर फॉलो करना है डीआई के क्वेश्चन बनाते समय। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। तो पहले प्रश्न देख लेते हैं। A soft drink company prepare drinks of three different flavours X, Y and Z. The production of the three flavours over a period of six year has been expressed in the bar graph provided below. Study the graph carefully and answer the question based on it. Production of three different flavors of soft drinks X, Y and Z by a company over the 3 years in lakh bottles. Unit दिया हुआ है लाख में।
बार ग्राफ है, तीनों का सिंबल अलग अलग आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। अब इसी पे बेस्ड आपके पांच प्रश्न हैं। अंक कितने हैं? तो पहला दस अंक का है, दूसरा आठ अंक का है, बाकी तीन छः छः अंक के हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि for which year percentage of rise or fall in the production from the previous year is maximum in the flavour. Maximum होना चाहिए क्या, राइज, राइज या fall. For which flavour the average annual production is maximum in the given period. इस तरीके से तीन और प्रश्न हैं, आप देख लेंगे। इस तरीके के प्रश्न को हल करते समय परीक्षा हॉल में जो आपको पहला काम करना है वो करना है कि आप एक टेबुलर फॉर्म तैयार कर लें। इन्होंने एक टेबल तैयार कर लिया जिसमें एक्स वाई एंड जेड को ऊपर रखा है फर्स्ट रो में। कॉलम इन्होंने चार बनाए। कॉलम वन में इन्होंने क्या रखा, ईयर क्या रखा है, ये देख सकते हैं, एक कंपनीज है। 1995 में एक्स का कितना है पचास, वाई का पचपन और जेड का पैंतालीस। इसी तरीके के ईयर वाइज है और यहाँ पर एवरेज है। अब rise and fall of Y अब सबका निकाल लिया आपने। अब यहाँ तो clearly maximum amount of percentage is fall from the previous year कितना है, sixty, sixteen point six seven percent in year nineteen hundred ninety seven. यहाँ देखो, ठीक है, यानी शॉर्टकट यूज करने के बाद भी आप देख रहे हैं कि नंबर में कोई कटौती नहीं है, दस में दस फुल अंक इन्हें प्राप्त हुआ है। फिर from the table it's clear that average annual production is maximum for the given period is for Y flavour. Value is 54.17 lakh bottles. Answer full number 8. Total production of Z flavor in 1997 and 98 is equal to 60 plus 60 is equal to 1 lakh twenty one twenty lakh bottles. Total production of flavor X in 1995 and 96, 90 lakh bottles. Now required percentage is equal to 133.33%. Answer जरूर आपको बगल में मेंशन करना है। इसके बाद देखो थोड़ी थोड़ी इन्होंने कटिंग भी कर रखी है, लेकिन अंक इन्हें फुल प्राप्त हुए हैं। Average production of Y in 1998, 99, 2000, 53.33 lakh bottle. Now required differences 5 lakh bottle answer. और सबसे लास्ट क्वेश्चन है जिसका क्या आंसर है, hence required percent decline is 33.33%।
यानी कि अगर आप इस पैटर्न को फॉलो कर लें, क्योंकि बीपीएससी के द्वारा रेटिफाइड है, क्योंकि बीपीएससी ने इन्हें नंबर दिया है हंड्रेड परसेंट, तो अगर आप इस पैटर्न को फॉलो करना चाहें तो आगामी जो सड़सठवीं बीपीएससी की मुख्य परीक्षा होने जा रही है उसमें डीआई को लेकर इस फॉर्मेट को आप लेकर जा सकते हैं। जो इनके हिस्ट्री वाले प्रश्न हैं जिसमें इन्हें ठीक ठाक अंक मिले हैं, टोटल इन्हें जीएस पेपर वन में एक सौ पचहत्तर अंक मिला है, जो कि एक अच्छा अंक होता है। इन्हें जो बीच का सेक्शन है करंट अफेयर्स, उसमें इन्हें काफ़ी कम अंक मिले हैं। हिस्ट्री वाले पर्सन में इनके अंक काफ़ी अच्छे हैं, आपने देखा भी होगा शुरुआत में जो फर्स्ट पेज में दिखा रहा था, तो इनके टोटल अंकों में जो करंट अफेयर्स का सेक्शन है वहीं इन्हें कम अंक प्राप्त हुए हैं। ए वाले सेक्शन में जो सीए का सेक्शन है। बाकी जो हिस्ट्री का सेक्शन है अब देख सकते हैं 21, 22 और 21, यानी एक अच्छा अंक इन्हें प्राप्त हुआ है। तो आप चाहते हैं कि हम ये, ये वाली पोर्शन भी आपके साथ डिस्कस करें और भी अन्य आरटीआई की कॉपियाँ, ऑप्शनल की कॉपियाँ आपके साथ साझा करें, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोज़ को अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही साथ डीआई की प्रैक्टिस के लिए और जीएस की आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस के लिए हमारा नया बैच एक नवंबर से शुरू हो रहा है, तो आप उस बैच से भी जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप एक नंबर बता रहा हूँ, इस नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं, जहाँ से आपको जीएस की टेस्ट सीरीज जो शुरू होने वाली है उसके मॉडल आंसर के सैंपल और एवलेटेड कॉपी की सैंपल इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में उपलब्ध करा दी जाएगी। धन्यवाद।